सर हमारी मांग स्पष्ट थी कि देश के मुख्या होने के नाते प्रधान मंत्री सदन में आएं, अपनी बात रखे, अपनी सम्मेदना प्रकट करे और उस पर सारे पार्टी समर्थन दे और मनिपूर को एक संदेश जाए कि इस दुख की गड़ी में पूरा सदन मनिपूर के साथ है, हम मनिपूर में शान्ती चाहते हैं ये हमारी अपेक्षा थी, ये हमारी अपेक्षा थी लेकिन अफसोस की बात है, कि ऐसा नहीं हुआ प्रधान मंत्री महोदे ने एक मौन वरत लिया कि सदन में ना लोकसभा में कुछ बोलेंगे ना राज्यसभा में कुछ बोलेंगे और इसलिए अध्यक्ष महोदे ये नौबत आनी पड़ी कि हम अविश्वास प्रस्ताफ के द्वारा प्रधान मंत्री महोदी जी का मौन वरत हम तोड़ना चाहते हैं सब्साफ सब्साफ तीन सवाल है प्रधान मंत्री महोदे से सवाल पहला कि आज तक वो मनिपूर क्यों नहीं गए राहूल जी गए इंडिया अलाइंस के विवेंट पार्टी जी गए गरह मंत्री जी गए मोएस होंब गए परदेश के मुख्या होने के नाते प्रधान मंत्री मोदी जी क्यों नहीं गए यह है सवाल पहला सवाल दूसरा कि लगभख अस्ती दिन क्यों लगे प्रधान मंत्री मोदी जी को मनिपूर पर कुछ बोलने के लिए और जब बोले तो सिर्फ 30 सेकंड के लिए बोले और उसके पस्चात आज तक भी प्रदाल मंत्री मोदी जी के तरफ से ना कोई संवेदना का शब्द ना कोई शांती की याचना मंत्री मंदल बोल रहे हैं कि हम बोलेंगे हम बोलेंगे आप बोलें आपको किसी नहीं रोका लेकिन प्रदाल मंत्री मोदी जी एक प्रदाल मंत्री होने के नाते उनके शब्दों में जो महत्व है वो किसी मंत्री के शब्दों में नहीं है माब कीजिए प्रदाल मंत्री मोदी जी अगर प्रधान मंत्री होने के नाते एक शांती की पहल करें उस कदम में जो ताकत है वो किसी मंत्री या किसी सांसर्प में वो ताकत नहीं है प्रधान मंत्री होने के नाते सवाल हमारा तीसरा कि प्रधान मंत्री जी ने आज तक मनिपूर के मुख्यम मंत्री को बर्खास क्यूं नहीं किया आपने गुजरात में जब निर्वाचन आये गुजरात में जब आपको अपनी राजनी ती कंड़नी थी तो गुजरात में मुख्यमंत्री बदल दिये एक बार नहीं दो बार उत्राखंड में निर्वाचन आ रहे थे तो उत्राखंड में एक बार दो बार तीन बार चार बा त्रिपूरा में निर्वाचन आए तो त्रिपूरा में भी आपने निर्वाचन आपने से पहले आप मुख्यों मंत्री को बदला मनिपूर के मुख्यों मंत्री में ऐसा क्या आपने विशेश आपका आशिरवाद आप दे रहे हैं जुनों ने खुद कबूल किया है कि आज मे गधान मंत्री मोधी जी मनिपुर्ट पर क्यों मौन हैं शायद उस प्रशन का उत्तर भी तीन है